Hello Friends, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो हमारी जो JavaScript की सीरीज चल रही है उसका ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो है। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग देखने वाले हैं हमारे Object के अंदर Getters और Setters क्या होते हैं और किस तरीके से हम लोग इसको यूज करते हैं। तो हम लोग फ्रेंड्स क्या करते हैं, सबसे पहले तो एक बेसिक हमारा जो Object बनाते हैं हम लोग वो बना लेते हैं। तो मैंने बोला एक है मेरे पास एफ नेम, और एफ नेम रखा मैंने विशाल, और एक रखा मैंने एल नेम, और एल नेम को मैंने कर दिया गुप्ता। चलिए, एक हमने सिंपल हमारा जो Object होता है वो हमने यहाँ पे बना लिया। इसके बाद में आया डॉक्यूमेंट डॉट राइट और मैंने बोला F name O B J dot F name. एक बार चलते हैं, हिट करते हैं, हमारे पास ये आउटपुट आ गया। मैं चाहता हूं कि मेरा जो एफ नेम और एल नेम है ये दोनों को दोनों को यहां पे प्रिंट कराना चाहता हूं, तो उसके लिए कॉन्कैटिनेट करके इस तरीके से हम लोग प्रिंट करा सकते हैं, इस तरीके से। लेकिन यहां पे मुझे इन्हें कॉन्कैटिनेट करना पड़ रहा है, तो इसके लिए हमने देखा था कि हम लोग अगर फंक्शन भी बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं। हम लोग बना सकते हैं फुल नेम, और हम लोग बोलते थे एक फंक्शन, और हम लोग इस तरीके से हमारा फंक्शन डाल सकते थे, और इस चीज को हम लोग यहां से रिटर्न करा सकते थे। हम लोग बोल सकते थे रिटर्न this dot, इसी को डाल देता हूं, हम लोग बोल सकते थे this dot F name and this dot L name. और जब इसको एक्सेस करना होता था तो हम बोल सकते थे ओबीजे डॉट हमारा फंक्शन का नाम। हिट करेंगे तो हमारे पास ये आउटपुट आ जाएगा। ये हम लोगों ने पहले भी देखा था। यहां पे क्या है कि मुझे जब नेम चाहिए, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम चाहिए, तो वो टाइम पे मुझे फंक्शन को कॉल करना पड़ रहा है। तो यहीं पे हमारे पास एक और चीज आ जाती है, Getters. गेटर भी इसी तरीके से काम करते हैं, बस उसका थोड़ा सा जो स्टाइलिंग है लिखने का वो थोड़ा बदल जाता है। फायदा क्या है वो जब हम एक्चुअली में कंस्ट्रक्टर पढ़ेंगे तब आपको एक्चुअल में उनका जो फायदा है वो समझ आएगा। तो Getters बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बोलेंगे गेट, गेट कीवर्ड है जो आपको यूज करना पड़ेगा। इसके बाद आपको बताना पड़ेगा कि गेटर फंक्शन कौन सा है। हमने बोला फुल नेम नाम से गेटर फंक्शन है। हम लोग इधर आएंगे और इस तरीके से हम लोग डिफाइन करेंगे। तो ये गेट कीवर्ड से इसको पता चलता है कि ये Getters नाम का जो फंक्शन है वो है ये। और ये रिटर्न का कंटेंट मैं यहां पे डाल दूंगा, इसको एक बार हटा देता हूं। अभी जब इसको एक्सेस करना है तो फंक्शन की जरूरत नहीं है, ये गेटर बनाया तो ये भी एक तरीके से एक प्रॉपर्टी यहां पे बन गई। रीलोड करेंगे तो ये डेटा हमारे पास आ गया। तो जैसे हमने ये बनाया था फंक्शन वही काम कर रहा है, बस उसको लिखने का तरीका अलग है। और इसका स्पेसिफिकली यूज ही ये है कि जब भी आप कोई डेटा रिट्राइव करना चाहते हैं अपने Object से, जो Object में पड़ा हुआ है पहले से ही, तो उसको हम लोग गेटर का यूज करके निकाल सकते हैं, निकालना चाहें तो।
गेटर हो गया, Setters. तो गेटर का काम होता है वैल्यू गेट करके देना और Setters का काम होता है वैल्यू सेट करके देना। अब अगर आपने JavaScript के अलावा कोई और लैंग्वेज पढ़ी है तो आप लोगों को इजीली ये जो कॉन्सेप्ट है ये समझ में आ जाएगा कि हर लैंग्वेज में होता है, पर यहाँ पे थोड़ा सा तरीका इसका अलग है। Setters के लिए भी ऑलमोस्ट सेम टू सेम काम करेंगे हम। Setters का काम बेसिकली होता है वैल्यू को सेट करने का, जिससे हमारी अगर वैल्यू को चेंज कराना चाहें तो हम चेंज करा सकते हैं। कैसे, वो देखते हैं। तो गेटर मैंने ये लिखा था और Setters के लिए हमें लिखना पड़ेगा सेट। तो मैं बोल देता हूं यहाँ पे सेट फुल नेम, और इसको थोड़ा सा चेंज करके गेट फुल नेम कर देते हैं, थोड़ा सा रेलेवेंट नेम हो जाएगा। ये हो गया गेट फुल नेम और ये हो गया हमारा सेट फुल नेम। तो जब नेम सेट करना है तो वेरिएबल भी चाहिए, मैंने डाला एफ एन और डाला मैंने एल एन। हम लोग इधर आए तो जैसे ये बनाया था हमने वैसे ही मैंने ये बना दिया। अब जब इनका नाम चेंज करना है हमें तो नाम चेंज करने के लिए हम बोलेंगे this dot F name is equal to F N, this dot L name is equal to L N. इस तरीके से हम लोग हमारा जो नाम है इनका उसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब हमें जब इनकी वैल्यू चेंज करनी है तो सबसे पहले हम लोग सेट फुल नेम को कॉल करके इसकी वैल्यू को चेंज कर देंगे और उसके बाद इसको जो गेट करना है वो गेट कर लेंगे। तो चेंज करने के लिए हम लोग इसको थोड़ा करते हैं अलग तरीके से। आ, एक काम करते हैं हम लोग, पहले मैं आपको ना सिंगल को बताता हूँ, ये थोड़ा पैरामीटर भी यहाँ पे गलत है तो एक एक करके हम लोग देखते हैं। चलिए पहले तो मैं ये जो लाइन है इसे कमेंट आउट कर देता हूँ और इसे यहाँ से हटा देता हूँ। तो अगर मुझे वैल्यू सेट मेथड में यहाँ पे चेंज करनी है तो मैं लिखूंगा obj डॉट हमारा जो प्रॉपर्टी का नाम था is equal to let's say Amit. ये क्या करेगा, एल नेम को मेरे गुप्ता ही रखेगा पर मेरे एफ नेम को यहाँ पे चेंज करके जो मैंने वैल्यू पास करी है वो डाल देगा। अब मैं हिट करूंगा तो मेरा नाम हो गया यहाँ पे अमित गुप्ता। ये हुआ सिंगल पैरामीटर के लिए। पर अगर मल्टीपल पैरामीटर है मेरे पास या मल्टीपल वैल्यू है, जैसे कि this dot F name है और this dot L name है, इसको क्या करेंगे, तो इसके लिए मुझे यहां पे देखिए Setters में ये याद रखेंगे कि पैरामीटर खाली एक ही पास होगा, एक से ज्यादा पैरामीटर यहां पे पास नहीं हो सकता। तो मैं इसे PAR कर देता हूं, यानी कि पैरामीटर लिख देता हूं, उसका शॉर्ट फॉर्म में PAR हो गया। तो यहां पे हम जब वैल्यू डालेंगे ना तो हम लोग बोलेंगे par dot f name and par dot l name. Parameter हमेशा Setters से एक ही पास होगा, उसकी वैल्यू हम लोग यहां पे डॉट करके दोनों में लगा देंगे। अब जब हम वैल्यू सेट करेंगे वो टाइम पे हम इसको इस तरीके से लिखेंगे fn हमने बोला अमित, और हमने बोला एलन, और हमने बोला यहाँ पे आ, नमित। ये क्या करेगा अब, जब इसको Setters को कॉल करेगा तो एफ नेम में यानी कि इस वाले में ये अमित डाल देगा और एल नेम में ये, ये डाल देगा। एक बार देखते हैं अभी, तो देखिए अमित नमित इसने जो था यहाँ पे कर दिया। तो ये हो गया आपका गेटर यानी कि वैल्यू गेट करना, और ये हो गया आपका Setters यानी कि वैल्यू को सेट करना। किस तरीके से कैसे चीजें चल रही हैं आपकी, ये ये थोड़ा सा अच्छे तरीके से हमें समझ में आएगा, जो मैंने पहले भी बोला जब हम लोग कंस्ट्रक्टर के बारे में पढ़ेंगे उस पर काम करेंगे। पर ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट है जब हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को पढ़ेंगे हमारे JavaScript के अंदर। तो आई होप गेटर और Setters का जो कॉन्सेप्ट है आज वो आपका कंप्लीटली क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे कोई क्वेश्चन है, अभी भी डाउट है जो आपको नहीं समझ में आया तो मुझे प्लीज वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हमारा गेटर और Setters का तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you.